नमस्कार आज एक बहुत ही बड़ी आ टॉपिक के साथ मैं आपके सामने हाजर हुई हूँ आज मैं आपको 16 ऐसे टिप्स बताने वाली हूँ जिससे आप बिजनस को अच्छा बना सकते हैं 16 ऐसी बाते हैं जिसे आप अगर अपनी जिंदगी में लाते हैं, अपने बिजनस में एक्जिक्यूट करते हैं, तो आपको बिजनस में सफल होने से कोई नहीं रो सकता, तो इतिहास में भी आपको ऐसे बड़े बड़े नाम दिखेंगे, टाटा बिल लामवानी, जो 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 से पैसों से शुरुआत की, लेकिन 16 कौन सी ऐसी बाते थी, जो उनके जहन में थी, उनके व्यक्तित्व में थी, जिन्हों ने उनको यहां से वहां पहुचा दिया, तो चैनल सब्सक्राइब कीजे, वीडियो अन तक देखके, लाइक कीजे, कमेंट बॉक्स पे लिखेगा क किस तरह की वीडियो से आप और देखना चाहते हैं, बिजनस से रिलेटिड और हाँ, वैल आइकॉन का बटन जरूर दबाईए, ताकि सब अपडेट्स आप तक मिलें, तो चलिए शुरुआत करते हैं, तो 16 टिप्स में सबसे पहला फैक्टर जो रिस्पॉंसिबल है आपक पहला कदम है और असफलता दूसरा, कोई भी व्यक्ति मुसीबतों और असफलता के बिना सफल नहीं हो सकता, असफलता आपको सफलता को स्विकार करने की योग्य बनाती है, असफलता से मिलने वाली सीख के दम पर ही आप सफलता की और आगे का रास्ता तै कर पाएंगे रूल नहीं बिजनस आइडिया सोचिए, भेड़ चाल में ना चल कर अलग तरीके से सोचिए और नहीं प्रियोग कीजिए, अपने बिजनस आइडिया में विश्वास रखे हो सकता है, शुरू में दुनिया आपको पागल समझे, लोग आपको संकी कहें, लेकिन कुछ बढ कोई भी निया बिजनस आइडिया बहुत कम समय में तेजी से सफल हो सकता है, अगर उस आइडिया से लोगों का जीवन आसान बनता है या लोगों की समस्यां दूर होती है, इसलिए अपने आसपास की समस्याओं का विश्लेशन कीजिए और ये सोची कि कैसे आपका बिजनस या बिजनस आइडिया उन समस्याओं का समाधान कर सकता है, रूल नमबर छे लीडर्शिप, नित्रत्व कीजिए, बी अ लीडर और स्वेम को जिम्मेदार बनाएए, एक टीम के कैप्टन की तरह अपनी टीम का नित्रत्व कीजिए, रूल नमबर साथ टीम बिल्डिंग, अच्छे लोगों की टीम बनाएए, व्यवसाय में पैसों से जादा लोगों को महत्व दीजिए, आपके व्यवसाय में काम करने वाले लोगों को करमचारी ना मानकर एक साजेदार के रूप में देखिए, अपने लोगों पर भरोसा रखिए और उन्हें मौके दीजिए, रूल नमबर आठ, शेयर प्रॉफिट्स, व्यवसाय में होने वाले फायदे को सभी में बांठिए, आपका बिजनस तभी आगे बढ़ सकता है जब आपकी टीम के लोग आपके बिजनस को अपना मानते हों। रूल नमबर नौ, मोटिवेट, सिर्फ पैसा काफी नहीं है, हर रोज नए ने तरीकों से अपनी टीम को प्रेरित कीजिए और चुनौती दीजिए, बड़े लक्षन निर्धारित कीजिए और सदस्यों को जिम्मेदारी सों पिए। रूल नमबर दस, कस्टमर सेटिसफाक्शन, कस्टमर की जरूरतों को समझे और उनको उमीद से जादा दीजिए, कोई भी कुणवत्ता से समझोता मत कीजिए, अगर क्वालिटी शानदार है तो बिना विज्यापन की सहायता से आपका बिजनस सेजी से सफल होगा, लगाता फीडबाक दीजिए और अपने प्रोडक्ट या सेवाओं को बेहतर बनाएए, रूल नमबर ग्यारा, फाइनेशिल मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट सीखे, बिजनस में पैसे किसी इंजन में पेट्रोल की तरह हैं, जो बिजनस को चलाते हैं, विशलेशन कीजिए कि कहां कह आप अपने खर्चों को कम कर सकते हैं और किस तरह से अपना रेविन्यू बढ़ा सकते हैं, रूल नमबर 12, कॉंपिटीटर्स, प्रतिसपर्दा और व्यवसाइक वातावरन को समझे, ऐसे इनोवेटिव आइडिया सोचिए, जिससे आप पूरे मार्केट को अपनी और प्यार कीजिए, जो किसी भी कम्पिटीटर के पास ना हो, रूल नमबर 13, टेकनोलिजी, वर्तमान यूग में टेकनोलिजी एक गेम चेंजर बन गया है, अपने वेवसाइक वातावरन का विशलेशन कीजिए और सोचिए, कि किस तरह आप टेकनोलिजी की मदद से पूरे मा करनी है, रूल नमबर 15, पार्टनर्शिप, अपने बिजनस में अधिक से अधिक लोगों को जोड़िए, अलग-अलग बिजनस के साथ पार्टनर्शिप कीजिए और सुनिश्चित कीजिए, कि आप मिलकर किस तरह एक दूसरे की मदद कर सकते हैं, रूल नमबर 16, बी रेड जाती है, और एक रूल अपनी जंदगी में हमेशा रखें, वो ये कि हार मत मानिये, नेवर गिव अप और इससे अपनी लाइफ का मोस्ट इंपोर्टन टूल बना लें, तो मुझे पूरा योकीन है कि इन 16 टिप्स को आपने जहन में उतार लिया होगा, ये मैं बार-बार कह रही हूँ, क्योंकि अगर आप हार नहीं मानते हैं, क्योंकि हमने कई बार सुना है, कि जब तक आप चलते जाते हैं, तब तक आपकी रेस खतम नहीं होती, जब तक आप गिर जाते हैं, और फिर उठने ही पाते हैं, वहां आपकी रेस खतम हो जाती है, और आप फेलियर क लेकिन अगर आप बीच में ही रूख गए तो आप ना पास की केटेगरी में है ना आप फेल की केटेगरी में है तो अपने आप से हार मत मानिये बाकी दुनिया जो कहती है कहने दीजी अपना संकल्प द्रड रखिए विल पावर स्टॉंग रखिए और मुझे इचाजब दी आपके बिजनस का सचा साथी